हेलो, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, हमारा टॉपिक है कन्या राशि। कन्या राशि जो छठे नंबर की राशि है और कन्या राशि के बारे में आज हम बता रहे हैं, थोड़ा सा समझाने की कोशिश कर रहे हैं। पाँच फरवरी से 26 मार्च उच्च का मंगल और शनि हो जाएंगे अब अस्त, ठीक है। तो अब इसे समझने की कोशिश करते हैं अपनी कुंडली के अनुसार से, अपने ग्रह गोचर के हिसाब से। अब देख लीजिए आप, हमने आपका बैठाया ये ये छः नंबर अपना चंद्रमा यहाँ बैठे हैं, केतु यहाँ बैठे हैं, आपके लगन कुंडली के हिसाब से कहाँ शुक्र बैठे हैं, कहाँ राहु बैठे हैं, शनि बैठे हैं, सूर्य बुध मंगल बैठे हैं, या गुरु भगवान बैठे हैं। तो अब इसे समझाने की कोशिश करते हैं तो समझते हैं, ठीक है। कन्या राशि जो अपने आप में छठे नंबर की राशि है, जिसका छः अंक है, अपने आप में बड़ी ज़बरदस्त राशि है। इस समय आपका मंगल उच्च का हो रहा है और शनि अस्त हो रहा है, तो इसका फायदा मिलने वाला है, क्योंकि जब भी मंगल उच्च के होते हैं तो आपके जीवन में बदलाव का कार्य करते हैं और आपके सारे मनोरथ को पूरा करने का काम करते हैं, आपको मनोबल बढ़ाने का काम करते हैं, ठीक है। अब मनोबल कहाँ से बढ़ेगा? मनोबल बढ़ेगा आपके यहाँ से। ये आपका तीसरा घर हो गया, एक दो तीन, यानी मनोबल का काम होगा ये यहाँ से। और ये हाउस किसका होता है? ये हाउस होता है आपके भाई बहन का, ठीक है। भाई का हो गया, पत्नी का भाग्य हो गया, इससे ये सब चीज़ें पता चलती है। तो इस समय जो आपका मनोबल है वो बढ़ाने का काम करेगा। अब थर्ड हाउस जो होता है आपके भाई बहन का, परिश्रम का और यात्रा का होता है। यहाँ से रिश्तों को देखा जाता है और यहीं से हम जो हमें अब तक मिल रहा था, वो जो मिलना चाहिए था वो प्राप्त नहीं हो रहा था, जो सपोर्ट मिलना चाहिए था वो भी नहीं मिल रहा था। और अब ये समझने की कोशिश करते हैं कि मंगल है क्या। मंगल अपने आप में एनर्जेटिक है, अलग ही ग्रह है भाई, आपके सेनापति हैं। अब ये समझो जब भी मंगल उच्च के होते हैं तो इनके परिणाम जो होते हैं आपके फलस्वरूप ही होते हैं, और जब ये उच्च के नहीं होते हैं तो जो आप चाहते हो वो आपको नहीं मिल रहा होता है, समझ गए। जब आपके मंगल उच्च के नहीं होते हैं तो जो आपको चाहिए वो आपको नहीं प्राप्त होता होता। अब जिनकी राशि कन्या है उनका मंगल जब अस्त था तो उन्हें क्या क्या झेलना पड़ रहा था, क्योंकि मंगल जो है, मंगल अपने आप में ऋण का भी घर है। जब भी मंगल होता है तो मंगल जब मतलब उच्च का नहीं होता है तो उस समय आपके ऊपर ये ऋण भी चढ़ा देता है, कर्जा चढ़ा देता है। तो आपने फील करा होगा आज से पहले आपके ऊपर दुनिया भर के ना चाहते हुए कर्जा चढ़ गया होगा, दुनिया भर का ऋण चढ़ गया होगा। आप जानते होगे, आपकी आत्मा जानते होगे, आपके बालक बच्चे जानते होगे कि आपने इस समय को कैसे फेस करा है। अगर मेरी बात सच लगे और आपके हृदय तक पहुँचे तो इस बात का लाइक they देना, ठीक है ना, कि हाँ भाई बात सही थी या गलत थी। लेकिन इस समय जैसे ही मंगल उच्च के होंगे तो अब आपका मनोबल बढ़ना शुरू हो जाएगा, भाई बहन सपोर्ट करने शुरू हो जाएंगे। आपके जितने भी ऑफिस में, अपना नौकरी में जो भी लोग हैं, उन्हें ऐसा लगेगा कि हाँ नौकरी में भी अपना बॉस की तरफ से अच्छा आने लगा है परिणाम, ठीक है ना, और अपना पार्टनर संबंधी परिणाम अच्छे आने लग जाएंगे। मतलब अब ये समझ लीजिए आप कि जो अब आपके लिए खुशखबरी है ये, जो मतलब मंगल यहाँ जैसे ही उच्च के होंगे तो आपके जीवन में एक अलग ही बदलाव देने का ये आपको कार्य करेंगे, ठीक है। अब दूसरे तौर पर समझते हैं, जब मंगल उच्च के नहीं होते हैं और जब मंगल उच्च के हो जाते हैं तो इस समय आपको एक फ़ायदा और होगा। जो लोग जितने भी बीमारी से ग्रसित थे, कहीं भी किसी भी बीमारी से ग्रसित थे, चाहे पेट संबंधी, किडनी संबंधी, लीवर संबंधी, तो वो बीमारी जो अब तक डायग्नोज नहीं हो पा रही थी, वो बीमारी अब आपकी डायग्नोज हो जाएगी। अब आप ये मान लीजिए, क्योंकि जो इस समय पीरियड चल रहा है, कहाँ पर बैठे हैं वो, यहाँ पर बैठे हैं। गुरु कहाँ पर बैठे हैं आपके, इस समय बैठे हैं। ये स्थान किसका होता है? ये स्थान से आपको पता चलता है जो आपकी मृत्यु वगैरह या कुछ भी होती है, जिससे आपकी उम्र, जो सारी चीज़ें दिखाई देती हैं वो यहाँ से दिखाई देती हैं। लेकिन जैसे ही मंगल यहाँ उच्च के हो गए हैं तो ये सब चीज़ें डायग्नोज हो जाएंगी। जो बीमारी आप चाह रहे थे कि किसी तरह पता चले, या जो दर्द आपके अंदर ही अंदर बन रहा था, या अब तक हमें यही नहीं पता पा रहा था कि वो दर्द है क्या, हम परेशान हैं, डॉक्टर के पास जा रहे थे और हमें यही नहीं समझ में आ रहा था कि हमारी बीमारी क्या है। लेकिन इस समय जैसे ही मंगल उच्च के होंगे, मुझ अब पाँच फरवरी से हो चुके हैं, पाँच फरवरी निकल चुकी है, ठीक है ना, तो आपकी वो बीमारी भी डायग्नोज हो जाएगी। तो अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है कि आप सोचो कि एक बीमारी हमें पता चल गई तो हमें परेशान होने की जरूरत है, नहीं, अब इस समय परेशान होने की जरूरत नहीं है। इस वक्त में आप बीमारी का जब इलाज हो जाएगा तो आप सही हो जाओगे, यानी आपके लिए अच्छा हुआ ना। और कोई भी जो ऐसा बीमारी थी जिसका आप ऑपरेशन से बच रहे थे, कि जिसे विलंब कर रहे थे आप कि यार मैंने ऑपरेशन कराया तो दिक्कत आ जाएगी, इस समय आप उस बीमारी का, कोई भी बीमारी है उसका इलाज भी करा सकते हैं। क्यों करा सकते हैं? क्योंकि मंगल आपके उच्च के हो चुके हैं और जो उनकी दृष्टि है, जो इनका ये है, जहाँ ये बैठे हैं, गुरु बैठे हैं, तो उसका आपको पूर्ण रूप से अब फायदा होगा। फायदा होगा तो जो भी ऐसा कोई इलाज है आप वो करा सकते हैं, उसमें आपको सफलता मिलेगी, हंड्रेड परसेंट मिलेगी, जैसा चाहो वैसा मिलेगा, ठीक है। एक चीज़। दूसरी चीज़, जितने भी हमारे इस समय भाई बहन आपके विदेश में हैं, उनके लिए पीरियड बहुत अच्छा है, समझे ना, जिन्हें सफलता नहीं मिल रही थी, जो लोग वीज़ा लगा रहे थे, कोशिश कर रहे थे किसी तरह बाहर चले जाएं, अब उनके लिए वक्त ऐसा है कि जहां भी वो वीज़ा लगाएंगे वहीं उनका वीज़ा स्वीकार हो जाएगा। जहां के लिए वो जाना चाहेंगे, विदेश का योग बहुत अच्छा है, तो इस समय ये आपका फ़ायदा है, ठीक है, इसका आप अपना फ़ायदा उठा लीजिए अगर उठा सकते हैं तो। बस ये आपको समझाने का वो है कि हंड्रेड परसेंट आपको सफलता इसमें मिलेगी।
अच्छा, आपका जो भाग्य है, जो आपके भाग्येश हैं कन्या राशि वाले लोगों के, वो कौन है उस कुंडली के हिसाब से, लगन कुंडली के हिसाब से वो होते हैं शुक्र। अगर शुक्र आपके इस, अगर आपकी कुंडली के हिसाब से हम देखते हैं और ये सारी चीज़ अगर हम समझने की कोशिश करते हैं, जहाँ जहाँ कौन सा ग्रह कौन सा कौन से बैठे हैं, जिस घर में बैठे हैं, अगर इनका हम मतलब हमारी देखो सबकी तो एक सी नहीं हो सकती, हम सोचने लगे मेरी भी कुंडली यही होगी, आपकी भी यही होगी, हाँ, लेकिन इनसे हमें दिशा मिलती है, इनसे हमें फ़ायदा मिलता है। अगर हमारा लगन यही है, सारी चीज़ सही है, तो हमें इसका हंड्रेड परसेंट फ़ायदा होगा। जो हम बता रहे हैं इस समय मंगल जहाँ उचका हुआ है उसका आपको उसका फ़ायदा आप ले सकते हो, हंड्रेड परसेंट ले सकते हो, तो लेने की कोशिश करो, ठीक है। हाँ, दिक्कत कब होएगी? अगर आपका गुरु जो है निचस्थ ना हो ऐसी स्थिति में तो कोई दिक्कत हो सकती है। अगर गुरु नीच का है, ठीक है ना, अगर गुरु नीच का है तो ये सब आपके विपरीत हो जाएंगी। लेकिन अगर कुंडली के हिसाब से, इस लगन कुंडली के हिसाब से अगर हम देखते हैं ये सारी चीज़ें सही हैं, तो ये निश्चिंत जो हमने आपको बताया इसका आपको फ़ायदा होगा, हंड्रेड परसेंट फ़ायदा होगा, ये आप समझ लीजिए। अब शनि की समझ लेते हैं, शनि इस समय कहाँ पर बैठे हैं? शनि आपके बैठे हैं यहाँ पर, इस घर में बैठे हैं। और ये घर किसका होता है? ये रोग आपके ऋण का और उसका होता है। यहाँ से आपको क्या इंडिकेशन मिलता है भाई? ये जब भी आता है ऋण, तो इस समय शनिदेव जा रहे हैं, सत, ये शत्रु का भी घर है आपका, यहाँ से आप शत्रु भी देखते हैं। तो इस समय शनि तो आपके अस्त हो रहे हैं, लेकिन इस समय जो आपका फायदा होगा, आपका जो शत्रु है वो शत्रु आप पे हावी नहीं हो पाएगा। तो शनि के जाते हुए का आप फायदा उठा लो, उनका फायदा आपको पूर्ण रूप से मिल जाएगा जाते हुए का, तो ये आपके लिए अच्छा होगा। अच्छा, अब हनु उपाय के ऊपर बता देते हैं आपको थोड़ा सा कि आपको क्या उपाय करना है, ठीक है ना। तो एक तो हनुमान चालीसा की रोज पूजा करें, ठीक है, और शुक्र देवता की पूजा करें। और जो आपका इस समय एक चीज़ और बता देते हैं, हाँ, जो शनि जहाँ पर बैठे हैं इस समय, जितने भी आपके स्टूडेंट हैं उन्हें विशेष ध्यान रखना है, उन्हें अपना सारा ध्यान अपनी पढ़ाई पर लगाना है, ठीक है, क्योंकि जहाँ ये बैठे हैं तो नुकसान दे जाएंगे। जितने भी लोग, जो लोग हैं आपके, जो अपना किसी भी रिलेशनशिप में हैं, उनसे, उन रिलेशनशिप वालों को बचना है, क्योंकि शनि क्या है, शनि अपने आप में कर्म के और न्याय के देवता है। तो जहाँ गलती हुई, जहाँ नज़र हटी, वहाँ दुर्घटना घटी। तो इस समय रिलेशनशिप वाले जितने भी लोग हैं उन्हें थोड़ा सा ध्यान रखना है, अपना रिलेशनशिप का कोई भी इधर उधर की चीज़ों से बच के सिर्फ अपने काम पर ध्यान केंद्रित करना है। जितने विद्यार्थीगण हैं उन्हें अपने पढ़ाई पर केंद्रित करना है, क्योंकि अगर आपने इस समय गलती कर दी, ट्वेल्थ के पेपर आ रहे हैं, टेंथ के पेपर आ रहे हैं, जितने एग्जाम आ रहे हैं या जो भी जो परीक्षार्थी जो अपने बैठने वाले किसी परीक्षा में, तो उन्हें विशेष ध्यान रखना है इस समय का, क्योंकि शनि आपके अस्त हो रहे हैं तो कहीं ये नुकसान ना हो जाए, ठीक है। क्योंकि अब बोर्ड के पेपर आपके मार्च के बीच में ही आ जाएंगे, तो हमें विशेष ध्यान सिर्फ अपना पढ़ाई पर फोकस करना। अगर हम पढ़ाई पर फोकस करेंगे तो उस समय हमें कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। और जितने भी हमारी इस समय अगर आप संतान की प्लानिंग कर रहे हैं तो संतान की प्लानिंग वालों को बचना है इस समय। क्यों बचना है? क्योंकि इस समय थोड़ा सा समय सही नहीं है, इसके बाद आप प्लानिंग करें। और जितने भी हमारी गर्भावस्था में हमारी बहनें हैं जो भी हैं, ठीक है ना, उन्हें भी थोड़ा सा ध्यान रखना है कि कोई ऊंच नीच ना हो जाए, अपना थोड़ा सा ध्यान रखें, ठीक है। ये थोड़ा सा, क्योंकि 5 फ़रवरी से 26 मार्च तक का समय है, तो इस समय से थोड़ा सा हमें बचना है। शनि देवता आपको जा रहे हैं तो उस समय का अपना फ़ायदा उठा लें। हाँ, ननिहाल के लिए ये थोड़ा सा वक्त अच्छा रहेगा, जितने भी जो लोग हैं ननिहाल से उन्हें फ़ायदा होगा, ठीक है। अब हम अगर हमने कोशिश करी है समझाने की, अगर फिर भी हम नहीं समझा पाए तो उसके लिए हम क्षमा चाहेंगे अगर हमसे कोई त्रुटि हुई हो। लेकिन हाँ, हमने आपको इसके कुंडली ग्रह गोचर के हिसाब से कोशिश करी है कि हम आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करें, ठीक है। जो मंगल आपके अब इसमें उचके हो रहे हैं, उस मंगल का फ़ायदा ले लीजिए। कोशिश करें हनुमान चालीसा का पाठ कर लें, बजरंग बाण का पाठ कर लें, सुबह शाम अपना जो कोशिश करें कि जोत बत्ती उन्हें जलाने की कोशिश करें, शुक्र देवता का थोड़ा सा उपाय कर लें, शनि जाते हुए हैं, जाते हुए शनि का थोड़ा सा फ़ायदा उठा लें, अस्त हो रहे हैं तो ठीक है, इसे अपना फ़ायदा उठाएं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। पुनः आपसे प्रार्थना करते हैं, ठीक है। नमस्कार।